छत के भूले हुए खजानों के बीच छिपी हुई एक प्राचीन ट्रंक मैक्स को अपनी रहस्यमय खींचाव से आकर्षित करती है। उसे उत्सुकता में खींचता हुआ वो और करीब आता है। छत के भूले हुए खजानों के बीच छिपा हुआ एक प्राचीन संदूक मैक्स को अपनी रहस्यमय आकर्षण से आकर्षित करता है। उत्सुकता उसे खोलने को मजबूर करती है, जिससे हाथ कांपने लगते हैं। स्क्रीन जीवन में झिलमिलाती है और मैक्स को उसके सबसे खूबसूरत सपनों के राज्य में ले जाती है। अप्रत्याशित साहसिक कार्य शुरू करते समय उसकी आँखें विस्मय से फूल जाती हैं। हवा पुआल के घोड़ों की खुशबू और कोबलस्टोन सड़कों पर थके हुए पैरों की चपटी आवाज से भर जाती है। मैक्स एक ऐसे क्षेत्र में पहुँचता है जो समय के बंद ताले में जकड़ा है। मैक्स के चारों ओर छायाएँ नाचती हुई दिखाई देती हैं, बाजार में डर की अफवाहें फैलती। भगवान मलाकी के मौजूद होने से ही उन लोगों के दिल में डर उत्पन्न होता है जो उनसे विरोध करते हैं। पत्तियों के बीच से सूरज की किरणें टपकती हैं, जब तक मलिन की निगाहें मैक्स को निरंतर प्रशिक्षण देती हैं। पसीना मैक्स के भौंह पर दृढ़ संकल्प के साथ घुल मिल जाता है। टक्कर के बाद स्टील की ध्वनि आसमान में भरती है, बहादुरी और अदम्यता की गूंज सुनाई देती है। मैक्स के दिल की धड़कन तेज होती है जब वो बुराई के रूप में खड़ा होता है। भगवान मलाकी के चारों ओर अंधेरी ऊर्जा घूमती है, जो एक दुष्टता का तूफान बन जाती है। मैक्स की आँखें फट जाती हैं, समझते हुए कि बस बहादुरी से इस खतरनाक दुश्मन को हराना मुमकिन नहीं होगा। डबवर्स द्वारा संचालित। उसकी आँखों में नई उत्साह भर जाता है और आशा झिलमिलाती हुई दिखती है। भगवान मलाची हार कर हैरत में पीछे हटते हैं, उसका काला जादू उसके खिलाफ हो जाता है। पहली बार अनिश्चयता उसकी आँखों में घेर लेती है, जिससे तानाशाही कम हो जाती है। राज्य में सब राहत की सांस लेते हैं जैसे सुबह की धुंध में। मैक्स की बहादुरी से उनके दिलों में एक उत्साह उठ गया है, जो उन्हें संघर्ष के विरुद्ध एकजुटता में बांधता है। मैक्स अपने समय में खड़ा है, भूले हुए युग की गूंज से हमेशा के लिए बदल गया। उनकी आँखों में बहादुरी, टिकाऊता और मासूमों की सुरक्षा का वादा दिखता है। उनकी कहानी आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित करेगी।